हेलो दोस्तों, ये है Meena का घर। Meena बाहर खेलने गई है और यहाँ उसके फैमिली बैठी हुई है। चलो देखें आगे की कहानी। अम्मा जी, दोपहर का टाइम हो गया, क्या मैं आपके लिए चाय बना दूँ? अरे नहीं नहीं बहू, अभी मैं थोड़ी देर बाद चाय पीऊँगी, अभी मेरे पेट में थोड़ी सी जलन सी हो रही है। अरे अम्मा जी, ज़्यादा जलन हो रहा है तो बताइए, मैं आपके लिए नींबू पानी बना देती हूँ। हाय चोनी, कैसा है तू? कैसा है मेरा बेटा? तू कितनी अच्छी लग रही है, मैं तुम्हें एक किसी कर लूँ? नीना, तुम कितनी प्यारी लग रही हो, मेरा तो मन ही नहीं हट रहा है तुमसे। भाभी भाभी देखो, नीना जैसी जैसी बड़ी हो रही है, ये तो बिल्कुल आपके परछाई बनी जा रही है। कहाँ नीना मेरे जैसी दिख रही है? नीना तो बिल्कुल तुम्हारी जैसी दिख रही है, बिल्कुल तुम्हारे जैसी शरारतें करती है। अरे अम्मा जी, आपने तो बताया ही नहीं आपको नींबू पानी चाहिए, आप बता तो दीजिए, मैं आपके लिए अभी बना के लाती हूँ, आप ठीक फील करेंगी। अरे नहीं नहीं, अभी मुझे नींबू पानी की ज़रूरत नहीं है, जब ज़रूरत होगी तो मैं तुमको बता दूँगी। अरे टीना, तुम तो यो यो गनी सिंह के शो पे जाने वाली थी, क्या बना तुम्हारा प्रोग्राम, जाना है कि नहीं? जी अम्मा जी, हम लोग जा रहे हैं यो यो गनी सिंह के शो पे। अम्मा जी, आपको तो पता ही है कि यो यो गनी सिंह का गाना मुझे कितना पसंद है। मैं, मोनिका भाभी और पुष्पा दीदी, हम तीनों जा रहे हैं एक साथ। पर मोनिका भाभी ने बोला कि दोपहर के बाद चलेंगे क्योंकि दोपहर में बहुत ज़्यादा गर्मी होता है और हम लोग पसीने से गीले हो जाएंगे। ठीक है ठीक है बहू, तुम ज़रूर जाना यो यो गनी सिंह के शो पे ही ना, तुम भी जा रही हो ना भाभी के साथ, और जाना तो अच्छे से इंजॉय करके आना, ये नहीं कि तुम लोग जल्दी से घर पे आ जाओ। जी अम्मा जी, मैं भी जा रही हूँ भाभी के साथ। भाभी ने मेरे को उसके बारे में बताया था कि वो बहुत अच्छे गाना गाता है, पर इस बार मैं भाभी के साथ जाके देखना चाहती हूँ कि वो सच में इतने अच्छे गाने गाता है कि लड़कियाँ उसके धुन पे पागल हो जाती हैं। ठीक है ठीक है बहू, जाओ जाके तुम तैयार हो जाओ, और हिना तुम भी जाओ, तुम भी तैयार हो जाओ। नहीं नहीं अम्मा जी, पहले मैं इनको आने दीजिए, मैं इनसे पहले पूछूंगी फिर मैं तैयार होने जाऊंगी, नहीं तो ये इन्होंने मना कर दिया तो फिर मेरा तैयार होना भी बेकार हो जाएगा। अरे ये मेरे होते हुए तुम्हें कैसे मना कर सकता है, अगर ये मना करेगा तो मुझे बताना, मैं इसकी टांगे खींच के इसको सीधा कर दूंगी। ठीक है बहू, मेरी बात समझी ना तुम? नहीं नहीं अम्मा जी, ऐसी कोई बात नहीं है, इनको आने दीजिए, पहले मैं इनसे पूछूंगी फिर ही जाऊंगी, क्योंकि मैंने इनसे शादी की है तो मेरा भी तो फ़र्ज़ बनता है ना कि कोई काम करूँ तो इनसे पूछ के करूँ। और तभी पंकज अपने घर आ जाता है।
चलो फटाफट घर में जाता हूँ और तैयार हो जाता हूँ। आज टोनी के साथ बड़ा अच्छा प्रोग्राम बना है यो यो गनी सिंह के शो पर जाने का।
और ये सोचते हुए पंकज अपने घर के अंदर आ जाता है।
अरे Meena की मम्मा कहाँ हो, इधर आओ, मेरी बात सुनो एक मिनट।
अरे अम्मा जी, लगता है ये आगे, मैं अभी जाके देखती हूँ, मुझे लग रहा है आवाज़ दे रहे हैं मुझे। और तभी टीना वहाँ से चली जाती है।
अरे Meena के पापा आप आप तो आज जल्दी ही आ गए। क्या बात है, आपका काम आज जल्दी ख़त्म हो गया जो आप जल्दी घर आ गए।
Meena की मम्मा, मुझे ज़रूरी काम से कहीं बाहर जाना है, जल्दी से मेरे लिए एक कप चाय बना दो।
अरे Meena के पापा, मुझे तो आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी।
हाँ हाँ बताओ, तुम्हें क्या बात करनी है, जल्दी बताओ, मुझे ज़रूरी काम से जाना है।
अरे Meena के पापा, हमारे शहर में योयो गनी सिंह आ रहे हैं, तो मैंने और मोनिका भाभी ने और पुष्पा दीदी ने वहाँ जाने का प्रोग्राम बनाया है, तो आपकी इजाज़त हो तो मैं उनके साथ शो देखने चली जाऊँ।
Meena की मम्मा, मैंने तुम्हें अभी बताया तो है कि मुझे ज़रूरी काम से बाहर जाना है और तुम खुद जाने की बात कर रही हो। अगर तुम भी चली जाओगी तो घर की देखभाल कौन करेगा?
अरे आप गुस्सा क्यों हो रहे हो, ये तो एक छोटी सी बात थी, मैंने तो आपसे पूछा ही था, मैं अभी जाने के लिए तैयार थोड़ी ना हुई थी। अगर आप नहीं चाहते तो ठीक है, मैं नहीं जाऊंगी।
Meena की मम्मा, मैंने तुम्हें बता दिया है तुम नहीं जा सकती, जल्दी से मेरे लिए चाय लेकर आओ।
ठीक है, मैं आपके लिए अभी चाय बना के लेके आती हूँ। और तभी वहाँ से Meena की मम्मा चाय बनाने के लिए चली जाती हैं।
अरे शुक्र है मैंने ये बात अम्मा के सामने नहीं की, वरना अम्मा तो मेरी क्लास ही लगा देती। अब फटाफट चाय पीता हूँ, मुंह धो के यहाँ से निकलता हूँ।
और तभी Meena के पापा वहाँ से हाथ मुँह धोने के लिए चले जाते हैं। चलो ठीक है, मैं इनके लिए जल्दी से चाय लेके जाती हूँ, पता नहीं इनको कौन सी ज़रूरी काम है।
Meena की मम्मा, चाय को और कितना समय लगेगा, जल्दी से मेरी चाय लेकर आओ।
हाँ जी हाँ जी, आ रही हूँ, आपकी चाय लेके आ रही हूँ। ये लीजिए आपका चाय, मैंने इसमें अदरक और इलायची डाला है स्पेशल आपके लिए।
Meena की मम्मा, चाय तो आज तुमने बहुत ही अच्छी बनाई है, चाय पीकर तो मज़ा ही आ गया।
ओह सच में आपको चाय बहुत अच्छी लगी, मैंने इसीलिए इसमें अदरक और इलायची डाली थी।
अच्छा तो अभी मैं चलता हूँ, रात को लेट हो जाऊँगा, घर का ख्याल रखना।
और तभी वहाँ से Meena के पापा चले जाते हैं।
चलो फटाफट यहाँ से निकलता हूँ, टोनी पार्क के पास मेरा इंतज़ार कर रहा होगा।
पायल के पापा, मुझे देखिए क्या मैं अच्छी लग रही हूँ आपको?
वाह, तुम तो आज बहुत ही खूबसूरत लग रही हो। क्या हुआ, किसी पार्टी पे जाने का प्रोग्राम है, कहीं जा रही हो तुम आज?
अरे आपको मालूम नहीं है, हमारे शहर के बगल में ही योयो गनी सिंह आने वाले हैं। मैं, टीना भाभी और पुष्पा दीदी, हम तीनों जा रहे हैं योयो गनी सिंह का गाना सुनने के लिए। अरे मैंने ये आपको बात बतानी तो थी, पर मुझे समय ही नहीं मिला आपको बताने के लिए।
पायल की मम्मा, मगर मैंने तो तुम्हें पहले ही बताया था कि आज मुझे ज़रूरी काम है और इसके लिए मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ। अभी तुम और मैं दोनों कैसे एक साथ बाहर जा सकते हैं?
अरे अरे ये तो मैं भूल ही गई, मेरे काम करने के चक्कर में मेरे दिमाग से ही निकल गया कि आपने मुझे बताया था कि आपको काम से शहर जाना है। अब मैं उनको क्या बोलूँगी?
पायल की मम्मा, तुम्हें तो उनको मना ही करना पड़ेगा क्योंकि मुझे तो बहुत ही ज़रूरी काम है, इसलिए मैं बाहर जा रहा हूँ। चलो तुम ऐसा करो, तुम किसी और दिन का प्रोग्राम बना लो, फिर तुम भी चली जाना।
ठीक है, मैं टीना भाभी को जाके मना कर देती हूँ कि मैं नहीं जा सकती, आप और पुष्पा दीदी चले जाइए।
हाँ हाँ ये सही रहेगा, अपने साथ बच्चों को भी ले जाओ, वरना ये घर पर बहुत शैतानियाँ करते हैं। मैं भी अब निकलने ही वाला हूँ।
पायल, देव, मीना, चलो चले, हम मीना के घर जा रहे हैं, तुम वहाँ जाके खेल लेना। चलो चलो जल्दी चलो।
चलो दोस्तों, चलो मीना मीना हम तुम्हारे घर पे जा रहे हैं, चलो वहाँ पर चल के खेलेंगे।
और तभी मोनिका और सभी बच्चे वहाँ से निकल पड़ते हैं टीना के घर जाने के लिए।
अरे शुक्र है ये मान गई, वरना तो मैं फंस ही जाता। चलो फटाफट जाता हूँ, पंकज वहाँ पर मेरा इंतज़ार कर रहा होगा।
और ये सोचते हुए टोनी वहाँ से चला जाता है।
पंकज भाई माफ़ करना, मुझे थोड़ा समय लग गया आने में। टोनी मैं तेरा कब से इंतज़ार कर रहा हूँ यार, मैंने तेरे फ़ोन पे फ़ोन किया और तू फ़ोन भी नहीं उठा रहा। पता है तेरी भाभी को झूठ बोल के आया हूँ, वो तो जाने के लिए तैयार बैठी है शो पे, मगर मैंने उसको बोला मुझे ज़रूरी काम से बाहर जाना है। पंकज यार मैं भी तो इसी चक्कर में लेट हो गया, तेरी भाभी तैयार बैठी है शो पे जाने के लिए, मैंने उसको बहाना लगाया मुझे ज़रूरी काम से जाना है। चल अब फटाफट चलते हैं यहाँ से, इससे पहले गाँव में हमें कोई देख ले। हाँ तो बिल्कुल सही बोल रहा है, चल चल फटाफट यहाँ से चलते हैं, इससे पहले कोई देख ले। चल टोनी आज बाइक तू चला क्योंकि तू तेज चलाता है, जल्दी से हमें यहाँ से निकाल। हाँ हाँ बस तू मुझे ज़ोर से पकड़ ले, मैं फटाफट तुझे यहाँ से ले जाऊँगा।
और तभी टोनी और पंकज वहाँ से चले जाते हैं। यहाँ टीना मटर छील रही है और हीना नीना को दूध पिला रही है। अरे टीना, तुम इतनी देर से क्या सोच रही हो? मैं तुमको कब से देख रही हूँ, कुछ सोची जा रही हो, सोची जा रही हो, बताओ तो सही मुझे। अरे नहीं नहीं अम्मा जी, मैं कुछ नहीं सोच रही थी, बस ये सोच रही थी कि मोनिका भाभी और पुष्पा दीदी को मैं क्या बोलूँगी। इनसे मैंने पूछा था तो इन्होंने मुझे मना कर दिया, कह रहे हैं कि नहीं जाना है, घर पे रहो और घर पे काम करो और बच्चों को देखो। अभी मैं उनको कैसे मना करूँ मुझे समझ नहीं आ रहा, यही सोच रही थी बस। अरे मैंने तुम्हें बोला था ना कि अगर मना करेगा तो मुझे बताना, मैं इसकी अच्छे से क्लास लगाती हूँ, ये है कहाँ अभी, और तुम तैयार हो जाओ, तुम्हें जाना है। दरअसल अम्मा जी वो तो घर पे है नहीं, और जाने से पहले उन्होंने बोला था कि मैं आज रात को लेट आऊँगा, तो मैं आपको छोड़ के अकेली कैसे जा सकती हूँ, और मुझे समझ में नहीं आ रहा है मोनिका भाभी और पुष्पा दीदी को मैं कैसे मना करूँ। बस इसी चीज़ से परेशान हूँ। ना तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत है और ना तुम्हें मोनिका को मना करने की ज़रूरत है। जाओ तुम जाके तैयार हो जाओ, नीना ने भी दूध पी लिया, नीना को मैं संभाल लूँगी। अरे नहीं नहीं अम्मा जी, इतना भी कोई ज़रूरी नहीं है हमारा जाना, आप मेरे होते हुए नीना को क्यों संभालेंगी, मैं हूँ ना संभालने के लिए। अरे टीना, तुम्हारे पति को भी मैंने संभाला है, मैं नीना को संभाल लूँगी, मुझे आता है बच्चों को संभालना, तुम जाओ जाके तैयार हो जाओ।
अरे भाभी, आप चिंता क्यों करती हो? जब अम्मा ने बोल दिया कि वो नीना को संभाल लेंगी तो वो संभाल ही लेंगी। ठीक है अम्मा जी, अगर आप इतना ही बोल रहे हो तो ठीक है, मैं जाने के लिए तैयार हो जाती हूँ और सब्जी भी बना देती हूँ। अरे नहीं टीना, सुबह की सब्जी बची हुई है ना, कोई बात नहीं, तुम सब्जी मत बनाओ, उसी सब्जी से मेरा काम हो जाएगा, तुम जाओ तैयार हो जाओ। और तभी मोनिका और बच्चे वहाँ आ जाते हैं। तो दोस्तों, आज की कहानी में बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले एपिसोड के साथ। अगर आपको कहानी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।